Welcome to ssc preparation. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे pnb peon result 2022 के बारे में, किन किन लोगों का सिलेक्शन हुआ है और कट ऑफ कितनी रही। ये कुरुक्षेत्रा डिस्ट्रिक्ट के जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है उनके नाम है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि कट ऑफ कितनी रही कुरुक्षेत्रा में। तो जर्नल के लिए जो है वो 97.48 कट ऑफ रही और लास्ट में आप लोग देखिए ईडब्ल्यूएस के लिए 92.56 जो है वो कट ऑफ रही। मैं बता दूं cut off district to district vary कर रही है। तो यहाँ आप देखें यमुनानगर का रिजल्ट है और यहाँ पर जनरल के लिए कट ऑफ 94.96 थी। बाकी कट ऑफ भी आप देख सकते हैं, लेकिन आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो लास्ट में E S M O B C के लिए कट ऑफ रही वो है 63.11। कुरुक्षेत्र और यमुनानगर से जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है उन लोगों को हमारी तरफ से बधाई। और पीएनबी पीएन वैकेंसीज़ के लिए इस बार जो कट ऑफ है वो बहुत बहुत हाई जा रही है। अब हम लोग बात करेंगे कि document verification किस तरह से होगी और interview में क्या-क्या आप लोगों से पूछा जाएगा। अगर आपको pnb peon vacancy के लिए document verification का लेटर आया है तो उस लेटर के ऊपर एड्रेस मेंशन किया गया है कि आपको कहाँ पर document verification के लिए बुलाया गया है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को अपने साथ लेकर जाने हैं। तो आप लोगों को जो समय बताया गया है लेटर में, जो डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं वो लेकर आप लोगों को जाना है और interview के लिए पहुंचना है। और जो आप लोगों के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी साथ में लेकर जाने हैं और साथ में एक सेट आप लोगों ने अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का फ़ोटो स्टेट भी बनाना है जो कि आपके द्वारा interview के दौरान रख लिया जाएगा। और आपके टेंथ और ट्वेल्थ के जो मार्क्स हैं उन्हीं के बेसिस के ऊपर आपकी सिलेक्शन होगी। बाकी interview में आपसे जनरल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लाइक आपका नाम, पता, आपकी क्वालिफिकेशन, इतना ही पूछा जाएगा interview में, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाता। अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन के माध्यम से ज़रूर पूछें।